पुलिस ने दो यूवक को प्रिस्टल एवब गोली साहिद भारी मात्रा में सराथ के साथ गिरखतार कर लिया जबकि एक यूवक अभी भी पुलिस की पकर से बाहर है अगिर अफ्तारी तेगरा थाना छेतर के दन्यालपूर से की गई है दोनों के अफ्तार आरोपी यूवक की पहचान दन्यालपूर के रहने वाले हमानसु कुमार और दुर्गेश कुमार के रूप में की गई है वही तेगरा ठाना अध्या संजे कुमार ने बताया कि तीन यूपकों के द्वारा बर्थदे पाची में पिस्टल सिख्की काटा गया था। तबी शोशल मीडिया पर फोटो वारल हुआ। उस फोटो को सत्यापन करने के बाद यूवक की पहचान हिमानशू और दुर्गेश कुमार के रूप में की गई है। इसी के अधार पर जब पुलिस के द्वारा दन्यालपुर गाउं में छापे मारी की गई तो दोनों यूवक की गिरफतारी हो गई। गिरफतारी के दोरान दोनों यूवक के पास से पिस्टलर गोली भी बरामत किये गए। और उसने घर के बगल में छोपड़ी में शराग को भी जमीन में छुपा कर रखा था। जब पुलिस के दोरा जमीन खुदवाया गया तो उस जमीन के अंदर से 17 बोतल विदेशी सराब भी पुलिस ने बरामत की। उन्होंने बताया कि दोनों यूवक को गिरफतार कर लिया गया है। तो लाग एक आरोपी अभी भी पुलिस की गिरफत से बाहर है। उस आरोपी यूवक की गिरफतारी के लिए पुलिस दोरा छापे मारी की जा रही है। विरो रिपोर्ट आईपियम।